उत्तर भारत में ठंड ने भले ही दस्तक दे दी हो, लेकिन यूपी में सियासी पारे में लगातार गर्माहट है, लगातार सियासी रैलियां हो रही हैं। असदुद्दीन ओवैसी बाराबंकी में शोषित वंचित सम्मेलन करने के लिए लखनऊ पहुंचे। ओवैसी साहब, सियासी पारा यूपी में चढ़ा हुआ, आप लगातार रैलियां भी कर रहे हैं, पर आपके सहयोगी राजभर तो चले गए।
देखिए, लोग आते हैं जाते हैं, वो शायर का शेर है ना, मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, लोग आते गए कारवां बनता गया। तो पाँच साल पहले जो हमारा पोजीशन था, आज उससे बेहतर हम हम स्ट्रांग पोजीशन में हैं और हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने इस बात का फैसला लिया कि हम सौ विधानसभा की सीट पर इलेक्शन लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, तो अपनी तैयारी करेंगे, इलेक्शन लड़ेंगे, अच्छा परफॉर्मेंस होगा इंशाअल्लाह ताला, पहले से बहुत अच्छा होगा।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जब से लाल और पीले साथ आए हैं, दिल्ली में बैठे लोगों के अंदर ये लग रहा है कि अरे ये क्या हो गया यूपी में, आपको भी कहीं ना कहीं वो टारगेट पे रख रहे हैं।
2017 में यूपी को इन दो लड़कों का साथ पसंद है, हाँ। फिर 2019 में आपने हाथी पर बैठा था और क्या नतीजा निकला? तो आप तो हर एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं, तो आप किस बुनियाद पर उत्तर प्रदेश के मुसलमानों से कह रहे हैं कि पचहत्तर फीसद उत्तर प्रदेश के मुसलमानों ने 2019 में आपको वोट दिया, फिर आप सिर्फ पंद्रह सीट लोकसभा सीट आप क्यों जीत पाए? कौन जिम्मेदार है इसका? आपके परिवार के तीन लोग हार गए। तो अब ये रंग रंग की बात कर रहे हैं, इनका हर चुनाव में अलग रंग होता है।
एक सवाल, आपने कहा कि कांग्रेस के साथ नहीं जाएंगे, बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे, तो क्या बसपा या आरएलडी के साथ जा सकते हैं? बात हो सकती है, ऐसी कोई संभावना है?
देखिए देखिए मैं अभी इस पोजीशन में नहीं हूँ कि इनसे होगा इनसे नहीं होगा। जिस किसी से होगा, अगर म्यूचुअल उनको फ़ायदा होगा, हमको भी होगा तो होगा, मगर चुनाव लड़ना तो हमारी पार्टी का तय है। हम इससे पीछे नहीं हटने वाले हैं, हम आगे बढ़ेंगे और पहले से ज़्यादा हम मजबूत हैं। और मुझे यकीन है कि जहाँ से हम लड़ेंगे वहाँ के वोटर एमआईएम पार्टी कैंडिडेट्स को हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में वोट देकर उनको कामयाब करेंगे।
2017 की आप बात करें, संभल में साठ हज़ार से ज़्यादा वोट आपको तब मिले थे।
हम्म।
अगर खलीलाबाद की बात करें तो वहाँ मेहदावल में आपको चालीस हज़ार से ज़्यादा वोट तब मिले थे, यानी इस बार वो वोट बढ़ेगा। राजभर के साथ आप रहे, उनको आपको क्या लग रहा है उनके साथ रहेंगे अखिलेश यादव के साथ? ऐसा तो नहीं होगा कि पलट जाएंगे जैसे आपको छोड़ के चले गए?
नहीं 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 मैं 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 उनके बारे में नहीं बोल सकता, वो खुद अपने बारे में बताएंगे, वो उनसे पूछ लीजिए आप।
कृषि कानून बिल प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से ऐलान किया, उसके बाद तमाम बीजेपी के लोग, राज्यपाल ये कह रहे हैं कि ये फिर से लागू किया जाएगा, इसमें कुछ चेंजेस
नहीं, फिर, फिर, फिर से प्रोटेस्ट होगा, पहले से ज़्यादा प्रोटेस्ट होगा, पहले ज़्यादा प्रोटेस्ट होगा। बहुत माने एक सिंघु नहीं बल्कि पूरे देश के तरफ में इस तरह का सिंघु बॉर्डर बनेगा। हाँ, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक प्रोटेस्ट होगा। तैयार हो जाइए फिर आप, आप तैयार हो जाइए भाई। आप प्रधानमंत्री अपने इमेज, अपने नैरेटिव परसेप्शन का उनको बड़ा फिक्र होता है, करिए आप, फिर देख लीजिए प्रोटेस्ट होगा।
नहीं तो क्या ये केवल इलेक्शन के लिए किया है क्या?
देखिए, प्रधानमंत्री ने, उनकी सरकार ने पहले तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल कानून बनाया, ये स्टेट लिस्ट में आता है, उनको कोई अख्तियार नहीं था। दूसरा, लखीमपुर खीरी के बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो उस केस को लिया, और तीसरा सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑब्जर्वेशंस, ओरल ऑब्जर्वेशंस थे जो पोल्यूशन के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, और तीसरा कि ये एक साल से किसानों ने बड़ी कुर्बानी दी, 700 लोग किसान उन आ, की मौत हुई, और प्रधानमंत्री का नैरेटिव परसेप्शन ख़राब हो रहा था और पॉलिटिकल इनको नज़र आ रहा था कि पॉलिटिकल लॉस भी होगा। तो इसीलिए पांच अहम वजह थी हमारे ओपिनियन में जो हालत मजबूरी में प्रधानमंत्री को बोलते ना कि he had to swallow his pride, और उनको ये अपना कानून वापस लेना पड़ा। हाँ, अब ये अगर फिर ये हरकत हिमाकत करेंगे, गलती करेंगे तो फिर प्रोटेस्ट होगा।
तो एएमयू के छात्र कह रहे हैं कि सीएनआरसी भी वापस होना चाहिए, मुस्लिम धर्मगुरु यहाँ कह रहे हैं।
नहीं, देखिए, जब आप अपनी गलती को मानते हैं तो ये भी तो गलती है आपकी सी डबल ए का कानून जो आपने रिलीजन की बुनियाद पर बनाया, जो आर्टिकल फंडामेंटल राइट है इक्वालिटी का, उसके कंप्लीटली ख़िलाफ़ है, इक्वालिटी के ख़िलाफ़ है, तो आपको वापस लेना चाहिए।
आपकी क्या मांग है, उसको वापस लेना चाहिए?
हाँ, बिल्कुल लेना चाहिए वापस।
फिर लोग प्रोटेस्ट पे बैठेंगे?
नहीं, देखिए, अगर आप इसके रूल्स बनाएंगे तो प्रोटेस्ट होगा पूरे देश में, मगर ये ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, राइट टू इक्वालिटी के ख़िलाफ़ है। और अफ़गानिस्तान में जो तालिबान की आमद हुई है, हम तो पार्लियामेंट में बोले थे आप ये कानून गलत बना रहे हैं, अफ़गानिस्तान में जो हमारे भारत के चाहने वाले हैं उनको आप धोखा दे रहे हैं, वो सही साबित हुआ।
मेरा आखिरी सवाल, लखीमपुर की आपने बात की, लखनऊ में डीजीपी कॉन्फ्रेंस हुई, इसमें अजय मिश्र टेनी भी बैठे रहे, फोटो आई है, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, प्रधानमंत्री ये बता रहे हैं कि मेरे कैबिनेट में ये मेरा मंत्री है जो दूध का धुलावा है, बावजूद इसके कि उसके बेटे ने अपने उनकी गाड़ी से चार किसानों को मार दिया। प्रधानमंत्री इसलिए भी उनको नहीं हटा रहे हैं क्योंकि उनको उस अपर कास्ट कम्युनिटी का वोट चाहिए। और इससे बात सामने आती है कि प्रधानमंत्री की कैबिनेट में जब तक ये शख्स रहेगा उन मरने वाले पीड़ित परिवार से इंसाफ नहीं हो सकता।
तो ये आपने सुना क्या कहना है असदुद्दीन ओवैसी का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि 100 सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे, चाहे कोई साथ हो चाहे ना हो, और आने वाले समय में किसके साथ गठबंधन करना ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर, म्यूचुअल चीज़ों पर तय होगा। कृषि कानून बिल को लेकर साफ तौर पर कह रहे हैं कि सीएनआरसी को भी इसी तरीके से वापस लेना सरकार को चाहिए। कैमरा मेहंदी हसन साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।